यह वीडियो सिर्फ इलेक्ट्रिशियन के काम की है, क्योंकि अगर कोई इलेक्ट्रिशियन नया नया फील्ड में आया है तो उसे ये काम सीखना चाहिए। मैं आपको सिखा रहा हूँ किस तरह से फटाफट से पार्टी के आप वॉल कटिंग करें। बहुत ही जल्दी आप वॉल कटिंग कर पाओगे, ऐसी ट्रिक मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर देख सकते हैं सिंगल ब्लेड ग्राइंडर है, ये देख सकते हैं। और इसे जैसे ही मैं चलाता हूँ, ऑब्वियसली ये नॉर्मली सभी चलाते हैं इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं कि सबसे पहले आप जब वॉल कटिंग करते हो एक इंच के पाइप के हिसाब से इलेक्ट्रिशियन भाई लोग, तो यहाँ पर सबसे पहले एक धार चलानी पड़ती है, फिर दूसरी धार चलाने के लिए दोबारा ऊपर जाना पड़ता है, ग्राइंडर को ले जाना पड़ता है, फिर वही चीज़ अप्लाई करनी पड़ती है जैसा कि हमने फर्स्ट लाइन में किया था। तो आप देख सकते हैं कि मुझे दो बार इस तरह से चलाना पड़ रहा है, जिसमें समय काफ़ी हद तक लग जाता है। तो क्यों ना मैं एक छोटा सा आइडिया लगाऊं कि ये दोनों ही धार एक साथ ही वर्क करे, जैसे कि ये दोनों धार हैं एक साथ ही कट होती जाए और एक ही समय के अंदर मुझे कटिंग मिल जाए। तो मैं आपको अच्छा तरीका दिखाता हूँ, जैसे कि मैंने कुछ चीज़ मंगवाई है, अभी मैं आपको बताऊंगा क्या चीज़ है वो। तो यहाँ पे मैं बैग के अंदर मिल जाएगी वो चीज़। और ये है भाई डबल ब्लेड गोटी, जिसे हम बोलते हैं ये वाली। इसे आप परचेज़ कैसे करेंगे, सबसे बेस्ट तरीका आपको मैं दिखा देता हूँ। मेरे शॉर्ट चैनल पे जाइए या फिर इसी चैनल के डिस्क्रिप्शन में लिंक है आपको। यहाँ पर ये देख सकते हैं शॉर्ट में भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म किए इस वीडियो ने। तो ये लिंक पे जाएंगे तो आप अमेज़ोन ऐप पे पहुँच जाएंगे। अमेज़ोन ऐप पे पहुँचने के बाद आपको ये चीज़ मिल जाएगी। बाइंग करेंगे, इस तरह से बाई करेंगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएंगे कुछ पेमेंट्स वगैरह के। तो बहुत ही सस्ता है, बहुत ही अच्छा है, सुंदर टिकाऊ है, काफ़ी समय तक ये मेरे पास पड़ा है, देख लो बहुत टाइम हो गया है। और इसको हम डबल ब्लेड बना देंगे, जैसे कि ये सिंगल ग्राइंडर है, इसको डबल में कन्वर्ट कर देंगे। ये फाइव फाइव इंचेस की ब्लेड्स हैं और कौन से ग्राइंडर के अंदर अप्लाई करनी चाहिए ये भी मैं आपको आगे बताऊंगा। चलिए इसको लगाने का प्रोसेस जानते हैं। तो देख सकते हैं आपके ग्राइंडर के अंदर सिंगल ब्लेड फंसाने वाली एक गोटी होती है, जैसे कि आप ये वाली गोटी देख सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ, ये वाली गोटी वापस से लगा दीजिए, इसके ऊपर एक ब्लेड अप्लाई कीजिए। अब ब्लेड को फंसाने के लिए जो मैंने आपको बताया वह गोटी आप परचेज़ कीजिए और इसके ऊपर कसिए। नॉर्मली ये कसी जा सकती है और इसे अच्छे तरीके से स्पैनर की मदद से टाइट कर दीजिए और इसे टेस्टिंग कर लीजिए। सबसे पहले टेस्टिंग करने के बाद अब दूसरा ब्लेड इसके ऊपर इंस्टॉल कर दीजिए, जैसे कि आप देख सकते हो। अब दूसरा ब्लेड इसके ऊपर हो चुका है। अब इसे फंसाने के लिए आप जो ग्राइंडर के साथ में ही जो गोटी आती है इसको अच्छे तरीके से इसके ऊपर टाइट कर दीजिए। इसका टूल आता है, इससे टाइट करने के बाद अब इसे आप टेस्ट कर लीजिए। ये देख सकते हैं काफ़ी गजब की टेस्टिंग हुई है। अब यहाँ पर ये देख सकते हैं डबल ब्लेड हमारा तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए जितने भी ये पाइप है, कुछ भी आपको काटना है तो बराबर साइज में कटेंगे। और ये देखिए एक इंच का इसके अंदर गैप भी बनता है।
अब वॉल कटिंग देखते हैं कितनी आसानी से हो सकती है। जैसे कि आप देख सकते हैं हमने ग्राइंडर के अंदर फिट कर लिया है। ओके, तो ये ग्राइंडर मैंने स्टार्ट किया। अब देख सकते हैं मुझे दो बार वॉल कटिंग करने की आवश्यकता नहीं है। मैं सिंगल टाइम में एक ही वक्त में ऊपर से नीचे तक वॉल कटिंग कर सकता हूँ, कुछ इस तरीके से जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हो। दो वॉल कटिंग एक साथ ही हो रही है और मुझे दोबारा ऊपर चढ़ के दोबारा नहीं कर निकालना पड़ेगा। ओके, तो दो ब्लेड है ये। अब दो ब्लेड फाइव फाइव इंचेस के हैं और इसके लिए आपको हेवी वाला ग्राइंडर चाहिए। जैसे कि ये ग्राइंडर 560 वाट का तकरीबन होता है। आपको 600 या 700 वाट वाला जो ग्राइंडर आता है ना, वह आपको लाना है। जैसे कि मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वह भी आप परचेस कर सकते हो। आप गलती से भी नॉर्मल ग्राइंडर के अंदर नहीं लगा सकते। नॉर्मल ग्राइंडर के अंदर अगर ये दोनों ब्लेड आप इंस्टॉल कर देते हो तो इसमें प्रॉब्लम ये आएगी, ये हीटिंग होगा, इसका आर्मेचर जल के राख हो जाएगा कुछ ही घंटों में। ओके, तो दोनों ब्लेड को आप नॉर्मल ग्राइंडर से, फोर इंचेस वाले ग्राइंडर से नहीं चलाना। फाइव इंच वाले ग्राइंडर जो होते हैं जिसकी क्षमता बहुत हेवी होती है, पावर बहुत ज़्यादा होता है, वही ग्राइंडर में आपको ये गोटी यूज़ लेनी है। अभी रिसेंटली मैंने शॉर्ट वीडियो भी बनाया था डबल ब्लेड का, उसमें कुछ काफ़ी सारे क्वेश्चन आए। अब क्वेश्चन तो आएंगे क्योंकि बहुत वायरल हुई है वो वीडियो, 20-20 मिलियन तक चली गई है, तो उसमें क्वेश्चन आना लाजमी है क्योंकि उसके अंदर हम पूरी डिटेल नहीं दिखा पाते हैं। इसलिए हम क्या करते हैं कि दोबारा लॉन्ग वीडियो बनाते हैं जिससे आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर पाएँ कि आखिर इसके नुकसान क्या हैं, फ़ायदे क्या हैं। ठीक है, फ़ायदा तो ये है कि आप ऊपर से नीचे एक बार में लेके आ सकते हो। नुकसान ये है कि नॉर्मल ग्राइंडर में इसमें नहीं चला पाओगे, हेवी ग्राइंडर होता है उसमें ही चला पाओगे। अब देख सकते हो ये हैमर है। अब हैमर की मदद से हम इसका जो ग्राइंडर से जो हमने निकाला है डबल ब्लेड से, अब उसका थोड़ा सा रिव्यू देखते हैं कैसा वॉल कटिंग हुआ है यहाँ पर। तो आप खुद अपनी आंखों से देख सकते हो कितना शानदार यहाँ पे वॉल कटिंग हुआ है। तो एकदम परफेक्टली आप देख सकते हैं दोनों तरफ की कटिंग हुई है और अच्छे तरीके से हैमर की मदद से निकाल पा रहे हैं आसानी से। ओके, और ये देख सकते हैं भाई साहब बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे काम हुआ है। अब मैं आपको बता दूं ये वाली हैमर भी आप परचेस कर सकते हो डिस्क्रिप्शन में, बहुत ही शानदार है। ये आपका इलेक्ट्रिक का जो काम है बहुत ही ज़्यादातर आसान कर देगा। ठीक है, मैं आपको ये बता रहा हूँ। अब जैसे कि ऊपर वाली झरी को मैंने सिंगल ब्लेड से निकाला तो काफ़ी समय लग गया। देखो बहुत सारे टाइम तक मैं इसके अंदर चला रहा हूँ, लेकिन डबल वाली ब्लेड से जब मैंने चलाया तो यहाँ आसानी से निकल गया। तो देख सकते हैं पाइप बड़ी आसानी से फिटिंग भी हो रहा है, ये देख सकते हो काफ़ी गजब। तो ये होता है भाई रिव्यू इसका, लेकिन आपको ग्राइंडर हेवी वाला चाहिए तब आप इसे यूज़ ले सकते हो। ये देख सकते हैं काफ़ी गजब का बन गया।
अब इसके अंदर क्या करेंगे, स्विच बोर्ड को अच्छे से ऐड करेंगे। ये देख सकते हैं स्विच बोर्ड हमने ऐड कर दिया, फटाफट से वर्क हो गया, ज़्यादा समय भी नहीं लगा, बहुत ही अच्छा है। लेकिन हमारा जो ग्राइंडर है वो थोड़ा हल्का था, कम वाट का है, इसलिए हीट ज़्यादा हो गया था डबल ब्लेड के अंदर, ये थोड़ा नुकसान है। लेकिन हेवी वाला ग्राइंडर लगाओगे तो कोई नुकसान नहीं है। यहाँ से सप्लाई होते हुए यहाँ से वायरिंग हो जाएगी।